जीवन में भौतिक वस्तुओं का महत्व। कलाम जी की भौतिकता और आध्यात्मिकता को न तो एक दूसरे का विरोधी मानते हैं और न ही भौतिकवादी मानसिकता को गलत। <clears throat> वे स्वयं अपने उदाहरण देते हैं कि न्यूनतम वस्तुओं का उपयोग कर, उपभोग करने से अपनी प्रवृत्ति में के विषय में बताते हैं और कहते हैं कि समृद्ध मनुष्य में सुरक्षा व विश्वास के भाव को संचारित करते हैं, जो उसमें स्वतंत्र होने का भाव को पैदा करती है। कलाम जी ब्रह्मांड को न का वह बगीचा न खिले जो फूलों का उदाहरण देते हुए प्रकृति द्वारा प्रत्येक कार्य को पूर्णता से करने के गुण को उदाहरित करते हैं। वे महर्षि अरविंद द्वारा प्रत्येक वस्तु को ऊर्जा का अंश मानने का उदाहरण देते हैं। कहते हैं कि आत्मा व पदार्थ सभी का अस्तित्व है, दोनों परस्पर जुड़े हुए हैं, अतः भौतिकता कोई बुरी चीज़ नहीं है। कलाम जी कहते हैं कि भौतिकता का सदैव निम्न स्तर पर माना जाना चाहिए और न्यूनतम में जीवन व्यतीत करने का श्रेष्ठतम करना चाहिए। वे कहते हैं कि स्वयं गांधी जी ने ऐसा जीवन व्यतीत किया क्योंकि वह यह उनकी इच्छा थी। मनुष्य का सदैव अपने भीतर की उपजी इच्छाओं को अनुरूप जीवन शैली को अपनाना चाहिए। अनावश्यक रूप से त्याग और प्रतिमूर्ति बनाने का प्रयास नहीं करना चाहिए। वे कहते हैं कि युवा छात्रों से मिलने से मूल उद्देश्य उन्हें इसी गुण से परिचित कराते हुए उन्हें सुख सुविधाओं को पूर्ण जीवन के सपने देखने से उन्हें पूर्ण करने के लिए शुद्ध भाव भी प्रयास करने के लिए प्रेरित करता है। ऐसा कर ऐसा करने से उपरांत ही वे अपने चारों ओर खुशियों का प्रसार कर पाएँगे।